Hello everyone, my name is sudeesh warkare and welcome to the Biology Ka Adda. So students, इस video में हम एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे and the question says that among the red, green and brown algae that inhabit the sea and which is likely to found in the deepest water and why. तो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि इनमें से red, green और brown algae जो होते हैं इनमें से बेसिकली कौन समुद्र में इनहिबिट कर जाएगा, मतलब ज़्यादा देर, ज़्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर पाएगा। और जो डीपेस्ट वाटर है, मतलब जो गहराई में जिसको हम बोलते हैं ना, तो गहराई में आखिरकार इनमें से कौन सा जो एल्गी है वो सर्वाइव कर पाएगी, है ना। तो बेसिकली इसका हमको आंसर करना है। तो चलो हम इसको आंसर करते हैं, है ना, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से कि आखिरकार भाई ऐसी क्या चीज़ होती है, है ना। तो अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे green, red और आपकी brown algae की, तो यहाँ तीनों को लिख देते हैं हम। यहाँ पे एक red है, ठीक है, और एक green है और एक brown है, ठीक है। तीनों जो है वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, लेकिन पता है इशू क्या है, जो आपका जो डीपेस्ट वाटर होता है, है ना, अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ डीपेस्ट वाटर की, ठीक, तो अगर मैं डीपेस्ट वाटर की बात करूँ तो वहाँ पे एक्चुअल में सिर्फ कौन सी लाइट अंदर अंदर एंटर कर सकती है, ब्लू green. जो ब्लू green रीजन की जो लाइट होती है, ब्लू, ब्लू green रीजन की जो लाइट होगी, केवल वही क्या कर पाएगी, पेनिट्रेट कर पाएगी। कहाँ पे, डीप सी में। तो डीप सी में भाई सिर्फ ब्लू और green रीजन की लाइट को, लाइट ही क्या हो सकती है, green आपका पेनिट्रेट कर सकती है, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो इस ब्लू green रीजन की लाइट को एब्जॉर्ब कर ले वही क्या हो सकती है, वही फोटोसिंथेसिस कर पाएगी, और फोटोसिंथेसिस करके क्या बना पाएगी, फूड बना पाएगी, जिससे क्या कर सकता है वो वहाँ पे सर्वाइव कर जाएगा, ठीक है। तो एक बात तो यहाँ पे चीज़ें समझ में आ रही है कि भाई अगर किसी को सर्वाइव करना है, ज़िंदा रहना है, तो उसके लिए क्या ज़रूरी है, उसके लिए ज़रूरी है कि इसको वो यूज़ कर पाए, ठीक है। तो अगर मैं अगर आपका बात करता हूँ कि कौन चीज़ सर्वाइव करेगी, तो ये बात तो आपको बिल्कुल क्लियर तरीके से समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं कि आखिरकार इसको ब्लू green जो लाइट है इसको फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ करने के लिए आपको किस टाइप के पिगमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे जो पिगमेंट है वो है आपका फाइकोएराइथ्रिन, और वो मिलता है किसमें, red algae में। क्या मिलता है इसमें, फाइकोएराइथ्रिन, ठीक है। ये क्या है, एक तरीके का पिगमेंट है, जो किस लाइट को एक्चुअल में यूजेबल बनाती है फोटोसिंथेसिस के लिए, ब्लू ग्रीन रीजन की लाइट को। जबकि इसमें क्या होता है, ग्रीन एल्गी जो रहता है इसमें ये एब्सेंट रहता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर brown algae की बात करूँ तो वो भी इसमें क्या रहता है, एब्सेंट रहता है। तो क्योंकि इन दोनों में एब्सेंट रहता है तो ये दोनों क्या होंगे, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, और जो आपका ये होगा red एल्गी, ये क्या कर पाएगा, सर्वाइव कर पाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे डीपेस्ट वाटर में जो है आपको red एल्गी मिलेगी और यही सर्वाइव कर पाएगी बिकॉज ऑफ फाइकोइरिथ्रिन। तो चलो आई होप आपको ये वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा। यार सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों के साथ शेयर कर दो, ठीक है। चलो थैंक्स फॉर वॉचिंग।